दोस्तों नमस्कार, ये है margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों margdarshan current affairs के अंतर्गत आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे विभिन्न परीक्षाओं के समसामयिकी खंड के लिए उपयोगी और महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग चार, जिसमें हम राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, आर्थिक, खेल खिलाड़ी और प्रमुख व्यक्तित्व से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी करेंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग चार। दोस्तों आज की वीडियो का जो पहला प्रश्न है, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये है कि भारत में पहली बार पेपरलेस बजट कब पेश किया गया था? ऑप्शन है आपके 2020-21, 2019-20, 2018-19 या 2021-22। तो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी, 2021-22 का बजट सबसे पहली बार पेपरलेस बजट पेश किया गया था। दोस्तों 1 फरवरी 2019 को वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण ने भारत का पहला पेपरलेस बजट प्रस्तुत किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, टोक्यो पैरा ओलंपिक में स्वर्ण पदक विजेता बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत बिहार के किस जिले के रहने वाले हैं? ऑप्शन है आपके बेतिया, वैशाली, जहानाबाद या पटना। तो सही उत्तर है दोस्तों टोक्यो पैरालंपिक में स्वर्ण पदक स्वर्ण पदक विजेता बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत बिहार के वैशाली जिले के रहने वाले हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, छाछठवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2021 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे मिला? ऑप्शन है आपके दीपिका पादुकोण, कंगना रनौत, तापसी पन्नू या फिर रानी मुखर्जी। तो सही उत्तर ऑप्शन सी तापसी पन्नू को। दोस्तों छाछठवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जिस मूवी को मिला था वो थी थप्पड़। और इसके अलावा अंग्रेजी मीडियम के लिए इरफान खान को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का और थप्पड़ मूवी के लिए ही तापसी पन्नू को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन है? ऑप्शन है आपके इराक, अमेरिका, ईरान और सऊदी अरब। तो सही उत्तर है इराक। दोस्तों वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश इराक है। अगला प्रश्न है, टोक्यो पैरालंपिक में भारत के लिए पहला पदक किसने जीता या किस महिला ने जीता? ऑप्शन है अवनी लेखरा, सुमित अंतिल, भाविना पटेल या फिर प्रमोद भगत। तो सही उत्तर है देखिए ऑप्शन सी भाविना बेन पटेल। दोस्तों भाविना बेन पटेल ने टेबल टेनिस में भारत के लिए पहला पदक जीता था टोक्यो पैरालंपिक में और ये उनका सिल्वर मेडल था। दोस्तों टोक्यो पैरालंपिक में भारत ने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए पाँच स्वर्ण, आठ रजत और छह कांस्य पदक जीते थे।
अगला प्रश्न है देखिए, सड़क सुरक्षा सप्ताह 2021 की थीम क्या है? ऑप्शन है save life, slow down, save yourself to save your family, road road safety time for action या फिर सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? देखिए सही उत्तर आपका हो जाएगा option B, save yourself to save your family. ये सड़क सुरक्षा सप्ताह 2021 का थीम था। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वन धन विकास योजना ये किस संस्था द्वारा शुरू किया गया है? ऑप्शन है देखिए ट्राइफेड, नीति आयोग, आदिवासी उपयोजना आयोग या वन विभाग। तो सही उत्तर ऑप्शन ए ट्राइफेड द्वारा। दोस्तों ट्राइफेड के द्वारा वन धन विकास योजना जो है शुरू की गई है। और ट्राइफेड दोस्तों भारतीय जनजाति सहकारी विपणन विकास परिसंघ है, जो जनजातियों के विकास और उनके लिए जो है सामाजिक उन्नयन का कार्य करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस महिला ने स्वीडन की पहली प्रधानमंत्री का पद संभाला है? आपको बताना है। तो सही उत्तर ऑप्शन सी मैंडालेना एंडरसन। दोस्तों मैंडालेना एंडरसन स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। अगला प्रश्न देखते हैं, इंटरनेशनल सोलर अलायंस यानी अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का 101वां सदस्य राष्ट्र कौन बना है? ऑप्शन है अमेरिका, रूस, ऑस्ट्रेलिया और ब्राजील। तो सही उत्तर है अमेरिका। दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका इंटरनेशनल सोलर अलायंस का 101वां सदस्य राष्ट्र बना है। और आप जानते हैं कि गुरुग्राम हरियाणा में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय है दोस्तों, और ये कर्क और मकर रेखा के बीच के देशों का गठबंधन है, जहां पर सूर्य की उष्मीय ऊर्जा यानी सूर्य का विकिरण सर्वाधिक होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, चर्चित उपन्यास द प्रॉमिस के लेखक कौन है? और आप जानते हैं डेमन गलगुट। डेमन गलगुट दोस्तों दक्षिण अफ्रीका के राइटर हैं और 2021 का बुकर पुरस्कार भी इन्होंने जीता है डेमन गलगुट ने अपनी पुस्तक द प्रॉमिस के लिए। ये एक उपन्यास है। तो सही उत्तर है दोस्तों चर्चित उपन्यास द प्रॉमिस के लेखक दक्षिण अफ्रीकी डेमन गलगुट हैं, जिन्होंने इस उपन्यास के लिए 2021 का बुकर पुरस्कार भी जीता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आईसीसी के क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में हाल में किसे शामिल किया गया है? ऑप्शन है शान पोलाक, जेनेट ब्रिटिन, महेला जयवर्धने या सभी। तो सही उत्तर है दोस्तों सभी। आईसीसी का क्रिकेट हॉल ऑफ फेम दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण जो है ये, उम, पुरस्कार या सम्मान होता है और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने के पाँच वर्ष बाद इसमें रखने पर विचार किया जाता है। दक्षिण अफ्रीका के सान पोलाक, ब्रिटेन की, इंग्लैंड की जो है दिवंगत महिला खिलाड़ी जेनेट ब्रिटेन और श्रीलंका के महिला जयवर्धने को अभी हाल में ICC cricket hall of fame में शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, तीसरे एशियन यूथ गेम्स 2022 का आयोजन किस देश में होगा? मिस्र, चीन, ऑस्ट्रेलिया या यूएई? तो सही उत्तर ऑप्शन बी, चीन में। चीन के दोस्तों होंगझाऊ प्रांत में, देखिए चीन के होंगझाऊ में तीसरे एशियन यूथ गेम्स 2022 का आयोजन किया जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत को किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था का एग्जीक्यूटिव बोर्ड और वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी का सदस्य निर्वाचित किया गया है? ऑप्शन है यूनिसेफ, एफएओ, यूनेस्को या यूएनईपी। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, यूनेस्को का। दोस्तों भारत को यूनेस्को का एग्जीक्यूटिव बोर्ड और वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी का सदस्य निर्वाचित किया गया है। अगला प्रश्न है, देखिए UNESCO ABU peace media award, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों UNESCO ABU peace media award किस किस भारतीय संस्था को दिया गया है? ऑप्शन है Doordarshan, all India radio, A और बी या कोई नहीं। तो सही उत्तर ऑप्शन सी, ए और बी दोनों को। दोस्तों यूनेस्को द्वारा एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन का ये अवार्ड दूरदर्शन और ऑल इंडिया रेडियो को दिया गया है। अगला प्रश्न है कि अभी हाल में किन भारतीय शहरों में पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू की गई है? ऑप्शन है इंदौर, पुरी, भोपाल, ए और सी दोनों। तो सही उत्तर है दोस्तों इंदौर और भोपाल, यानी ए और सी दोनों में। देखिए दोस्तों इसमें भारतीय शहर जिसमें मध्य प्रदेश के इंदौर और भोपाल में हाल में पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू की गई है। आपके लिए एक प्रश्न है दोस्तों कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किन शहरों में, वर्तमान में यूपी यानी उत्तर प्रदेश के किन शहरों में पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू है? आपको कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर बताना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन सही सुमेलित नहीं है? एक्स शक्ति अभ्यास भारत श्रीलंका, वरुण भारत फ्रांस, मालाबार भारत अमेरिका या दक्षिण शक्ति भारत की तीनों सेना। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए आपका सही सुमेलित नहीं है। एक्स शक्ति अभ्यास जो है भारत श्रीलंका के बीच नहीं, बल्कि मित्र शक्ति अभ्यास भारत और श्रीलंका के मध्य किया जाने वाला महत्वपूर्ण युद्धाभ्यास है। तो एक्स शक्ति अभ्यास नहीं बल्कि मित्र शक्ति अभ्यास भारत और श्रीलंका के मध्य किया जाता है, तो इसलिए ऑप्शन ए सुमेलित नहीं है। अन्य ऑप्शन आपके सही सुमेलित हैं। वरुण भारत और फ्रांस की जो है वायु सेनाओं के बीच, मालाबार भारत और अमेरिका की सेनाओं के बीच और दक्षिण शक्ति भारत की तीनों सेना के बीच किया जाने वाला युद्धाभ्यास है। अगला प्रश्न है दोस्तों, चौथा वन प्लेनेट सम्मेलन किस शहर में आयोजित हुआ? ऑप्शन है बान, न्यूयॉर्क, केन्या या पेरिस। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी पेरिस। दोस्तों वन प्लेनेट सम्मेलन पृथ्वी के पारिस्थितिकी सुरक्षा और जैव विविधता संरक्षण में जागरूकता के लिए किया जाने वाला जो है अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है और ये चौथा वन प्लेनेट सम्मेलन पेरिस में आयोजित किया गया। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिरसा मुंडा की 25 फीट ऊंची प्रतिमा हाल में झारखंड के भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान एवं संग्रहालय में स्थापित की गई है। इस प्रतिमा के डिजाइनर कौन है? ऑप्शन है योगेश चंद्रहासन, वीरप्पा मोइली, राम वी सुतार या विमल पटेल। तो सही उत्तर है राम वी सुतार। दोस्तों राम वी सुतार भारत के प्रख्यात मूर्तिकार हैं और इनके द्वारा जो है डिजाइन की गई बिरसा मुंडा की 25 फीट ऊंची प्रतिमा झारखंड के भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान में स्थापित की गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो सही उत्तर है मित्राभ गुहा। दोस्तों कोलकाता निवासी मित्राभ गुहा भारत के बहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न और करेंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण प्रश्नों का जो ये प्रैक्टिस सेट हम सॉल्व कर रहे हैं, इसका लास्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस वर्ष तक नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन, देखिए भारत ने किस वर्ष तक नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त करने की घोषणा की है? ऑप्शन है 2030, 2047, 2060 या 2070। तो सही उत्तर ऑप्शन डी 2070 तक। भारत ने दोस्तों वर्ष 2070 तक नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त करने की घोषणा की है। तो ये था आज के महत्वपूर्ण समसामयिकी यानी करेंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण प्रश्नों का जो ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न थे उनका प्रैक्टिस सेट, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं जैसे एलटी ग्रेड, जीआईसी प्रवक्ता, इसके अलावा आरओ एआरओ यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी तथा यूपी पीसीएस, बिहार पीसीएस और अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।